दोस्तों, मैं अंकित अग्रवाल Ashokanan eduhub से आपका speedy current affairs वार्षिकांक में मैं part 2 बनाने जा रहा हूँ। कल part 1 में मैं 56 नंबर क्वेश्चन तक डिस्कस किया था, आगे मैं 57 से कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो विदाउट देर किए हुए हम अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन आज का है पहला क्वेश्चन, भारत और पाकिस्तान की सेनाओं द्वारा भारत के किस राज्य में अभ्यास काजिंद 22 का आयोजन किया गया? तो ये आयोजन किया गया है मेरा मेघालय के साथ। ठीक है, BBC sports personality of the year का खिताब किसने जीता? तो BBC sports personality of the year का खिताब जीता है बेड मीद ने, बेड मीथ ने, बेथ मीड ने। भारत के किस राज्य और केंद्रशासित प्रदेश में भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व स्थापित किया गया है? तो ये स्थापित किया गया है आपका लद्दाख में। ये कहाँ स्थापित किया गया है? लद्दाख में। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। किस देश को संयुक्त राष्ट्र महिला समूह से बाहर कर दिया गया है? तो ये किया गया है आपको ईरान को। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ के अगले चीफ साइंटिस्ट के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है आपको option number C doctor Jeremy Farrar को। अंतर्राष्ट्रीय जलवायु क्लब किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय जलवायु क्लब 2022 शुरू किया गया है जी सेवन के द्वारा, ग्रुप सेवन। ठीक है, आप कमेंट बॉक्स में हमको बताना कि जी सेवन में कौन-कौन से देश शामिल होते हैं। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली mass segment flex fuel car किसे, किसने लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है आपको मारुति सुजुकी ने। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने एक दिवसीय पारी में सबसे तेज 200 रन बनाने के क्रिस गेल के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? तो ये तोड़ा है आपको ईशान किशन ने, option number D Ishan Kishan ने। B C B C B B C Indian sports women of the year का खिताब किसने जीता है? तो ये जीती हैं आपको बताइए अपनी मीराबाई चानू जी। ठीक है, किस खिलाड़ी को नवंबर 2022 माह के लिए ICC men's player of the month का पुरस्कार दिया गया है? तो ICC men's player of the month 2022 का पुरस्कार जो जीतने वाले हैं बताइए वो हैं जोस बटलर। किस खिलाड़ी को नवंबर 2022 माह के लिए ICC women's player of the month का पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है आपको सिदरा आमीन जी को, पाकिस्तान की हैं सिदरा आमीन। भारत के किस देश के साथ माइग्रेशन और मोबिलिटी पर संयुक्त घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं फिनलैंड। ठीक है, ये किया गया है फिनलैंड के द्वारा। हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगले क्वेश्चन में आपको मिलेगा क्वेश्चन नंबर 69। ठीक है, कौन सा राज्य भारत में स्वयं का जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो ये बन गया है तमिलनाडु। किस खिलाड़ी ने पैंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप 2022 में वुमेन्स एयर पिस्टल में गोल्ड जीता है? तो ये जीती हैं दिव्या टीएस। गोवा के मोपा एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये रख दिया गया है आपको मनोहर पर्रिकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। हाल ही में गुजरात के अठारहवें मुख्यमंत्री बने हैं तो ये बने हैं भूपेंद्र पटेल। किस देश ने अरब निर्मित पहला लूनर स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च करने वाले हैं आपको संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। सॉरी, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, इसका आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। अगले क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो ये क्वेश्चन है आपको, किस शब्द ने 2022 के लिए Oxford word of the year का खिताब जीता है? तो ये जीता है आपको, बता सकते हैं कौन सा शब्द है? ये शब्द आपका है गोल्विन मोड। ठीक है, ये शब्द है आपका गोल्विन मोड। किस राज्य ने भारत में पहला दिव्यांग विभाग स्थापित किया है? तो ये स्थापित किया है आपको महाराष्ट्र ने। टाइम पत्रिका के पर्सन ऑफ द ईयर 2022 किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है आपको व्लादिमीर जेलेंस्की। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि व्लादिमीर जेलेंस्की किस देश के प्रधानमंत्री हैं। पेरू की प्रथम महिला राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है डीना बोलुआर्टे। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आर्टन कैपिटल द्वारा प्रकाशित 2022 में वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट सूची में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो भारत की रैंकिंग यहाँ पे 87 है। नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और एक्सपो 2022 का आयोजन उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये उद्घाटन किया गया है आपको गोवा में। कोलंबिया में आयोजित वेट लिफ्टिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 में किसने सिल्वर मेडल जीता है? तो ये जीती हैं आपको मीराबाई चानू जी। ये जीतती हैं आपको मीराबाई चानू जी। ठीक है, हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, विश्व बैंक पर्यावरण प्रबंधन के लिए किस देश को 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर मदद की गई है? तो ये मदद की गई है आपको, ये मदद की गई है आपको बांग्लादेश को। ठीक है, क्या क्वेश्चन था? विश्व बैंक पर्यावरण प्रबंधन के लिए किस देश को 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद की गई है? तो ये की गई है आपको बांग्लादेश को। 4 दिसंबर को इंडोनेशिया में किस ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ? तो ये हुआ था सुमेरु माउंट में। भारत का पहला रियल टाइम गोल्डन एटीएम किस शहर में स्थापित किया गया है? तो ये स्थापित किया गया है आपको हैदराबाद में। भारतीय, भारत में नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में नौसेना दिवस आपको 4 दिसंबर को मनाया जाता है। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वायुसेना और सेना दिवस कब मनाया जाता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस युगल जोड़ी ने नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में मिक्स्ड टीम पिस्टल का खिताब जीता है? तो ये जीते हैं मनु भाकर और सरबजोत जी। भारत की अध्यक्षता में पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक किस शहर में आयोजित की गई है? तो ये आयोजित की गई है आपको उदयपुर में। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Global aviation safety index, global aviation safety ranking में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत इसमें है 48। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। हॉर्नबिल महोत्सव हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? तो हॉर्नबिल महोत्सव मनाया गया है आपको नागालैंड में। नई चेतना अभियान किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया? तो नई चेतना, नई चेतना अभियान को शुरू किया गया है आपको, नई चेतना अभियान को शुरू किया गया है ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा। वैज्ञानिकों ने किस, वैज्ञानिकों ने किस देश में बर्फ में दबे अड़तालीस हज़ार पाँच सौ साल पुराने ज़ॉम्बी वायरस को पुनर्जीवित किया है? तो ये करने वाला है रूस। पुरुषों के विश्व कप खेल में पहली महिला रेफरी कौन बनने वाली हैं? तो पुरुषों के विश्व कप खेल में पहली महिला रेफरी बनने वाली हैं, उनका नाम है, बता सकते हो, स्टेफनी फर्राट, फर, फ्राफापाट। अगला क्वेश्चन है, भारत प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान के तहत निश्चय मित्र एक पहल का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो ये बनाया गया है आपको दीपा मलिक जी को, दीपा और मलिक जी को। ठीक है, इसका आंसर अगले स्लाइड पे है। ओके, चलिए चलते हैं हम अगले स्लाइड की तरफ। देखिए यहाँ पे आपको इसका आंसर दिख जाएगा। किसका आंसर? इसका ऑप्शन ए जाएगा। इसका आंसर प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान के तहत निश्चय मित्र एक पहल का ब्रांड एम्बेसडर दीपा मलिक जी बनी हैं। मार्च 2024 का तक टाटा के स्वामित्व वाली एयर इंडिया में किस एयरलाइन का विलय किया गया है? तो ये किया गया है आपको विस्तारा का। दुनिया का पहला नजल कोविड वैक्सीन किस कंपनी ने विकसित किया है? तो ये विकसित किया है आपको भारत बायोटेक। ठीक है, आप अपना सुझाव मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य देना। सातवें वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का थीम क्या था? तो सातवें वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन का थीम था प्रौद्योगिकी की भू राजनीति, ऑप्शन ए, प्रौद्योगिकी की भू राजनीति। क्या था थीम? प्रौद्योगिकी की भू राजनीति। एक मिनट, प्रौद्योगिकी की भू राजनीति, ऑप्शन ए। अपने सभी जिलों में जियो फाइव जी सेवाएँ प्राप्त करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन बन गया है? तो ये बना है आपको गुजरात, ऑप्शन बी। किस देश के राष्ट्रपति को भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस 2023 समारोह के लिए मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है? तो ये हुए हैं मिस्र के हैं। अब आपकी काम क्या है कि मिस्र के जो राष्ट्रपति आने वाले हैं 26 जनवरी 2023 गणतंत्र दिवस में, उनका नाम क्या है? आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में बताओगे।
एरो इंडिया 2023 किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो एरो इंडिया 2023 ये आयोजित किया जाएगा बेंगलुरु में। किस राज्य को स्काई रूट एरोस्पेस द्वारा भारत की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा प्राप्त होगी? तो ये प्राप्त करने वाला है तेलंगाना। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस भारतीय जीव विज्ञानी को वर्ष 2022 का UNEP United Nation Environment Programme Champions of the Earth पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है आपको पूर्णिमा देवी वर्मन जी को। हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस वर्ड को, सिर्फ किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? तो ये वर्ड आपको घोषित किया गया है होमर को। तो आपको हमको ये बताना है कि अभी मैं आपसे क्वेश्चन पूछा था, याद आ रही है क्वेश्चन का क्या नाम था? कि Oxford University of the world कौन से वर्ड को दिया गया है? मैं क्वेश्चन पहले पूछ चुका हूँ, आप इसका जवाब देना, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किस स्टार फुटबॉलर ने मैनचेस्टर यूनाइटेड छोड़ दिया? तो ये छोड़ने वाले हैं आपको क्रिस्टियानो रोनाल्डो। आपको बताना है क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के प्लेयर हैं। प्रतिष्ठित डॉक्टर कलाम सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये पाने वाले हैं रवीश कुमार। ठीक है दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में 100 प्लस current affairs कर दिया। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको 150 प्लस करंट।